एनटीपीसी मौदा में एक माह से जारी बालिका सशक्तिकरण अभियान यानी जैम का समर्पण समारोह 7 जून 2023 को आयोजित किया गया। जैम प्रोग्राम एनटीपीसी का फ्लैगशिप प्रोग्राम है, जिसमें निकटतम गांव की पांचवी पास बालिकाओं का चयन किया जाएगा। इस अभियान के अंदर आसपास के गांव की 42 बालिकाएं एक महीने से एनटीपीसी मौदा परिसर में आवासीय कैंप की प्रतिभागी थी, जिसमें उन्होंने नृत्य, नाटक, संगीत, टाइक्वांडो आदि जैसी कलाओं का प्रशिक्षण लिया। इन बालिकाओं में से चार मेधावी छात्राओं का चयन किया जाएगा, जिन्हें एनटीपीसी भवन विद्या मंदिर में दाखिला देकर बारहवीं कक्षा तक निःशुल्क शिक्षा प्रदान की जाएगी। इस अभियान का उद्देश्य है वंचित वर्ग की बालिकाओं के लिए आधुनिक तकनीकों से शिक्षण दिलाना, श्रेष्ठ सुविधाओं से परिचय करवाना, जिससे उन्हें अपनी प्रतिभा को निखारने का भरपूर अवसर प्राप्त हो। अपने माता पिता से एक महीने तक दूर रहकर बालिकाओं में आत्मनिर्भरता एवं स्वावलंबन की भावना की बढ़ोतरी हुई है, जो उन्हें एक बेहतर कल की ओर ले जाएगा। इस अवसर पर ए के मनोहर परियोजना प्रमुख ने सभा को संबोधित करते हुए बालिकाओं का उत्साहवर्धन किया और उन्हें उज्जवल भविष्य की कामना की। इस दौरान उन्होंने सीएसआर नीतियों के तहत आसपास के समुदाय के उत्थान और नारी सशक्तिकरण के लिए विभिन्न कार्य करने का आश्वासन दिया। कार्यक्रम में बच्चों द्वारा अन्य कलाओं की प्रस्तुति भी दी गई। एनटीपीसी मौदा में आकर इन बालिकाओं को पहली बार अपना हुनर तराशने का मौका प्राप्त हुआ, जिससे उनके आत्मविश्वास में वृद्धि हुई और उनके व्यक्तित्व में एक सकारात्मक बदलाव भी देखा जा सकता है। इस अवसर पर समृद्धि महिला समिति की अध्यक्षा ए वी शांति ने समिति के सदस्यों संग बच्चों को स्मृति चिन्ह के तौर पर पुस्तकें, ग्लोब, पर्यावरण संरक्षण हेतु जूट बैग्स आदि सभी बांटी है। इस अवसर पर मौदा प्रशासन के अधिकारीगण जैसे एसडीएम मौदा, तहसीलदार मौदा, गढ़ शिक्षण अधिकारी, एनटीपीसी के वरिष्ठ अधिकारी, उनके परिवार के सदस्य, बालिका प्रतिभागियों के परिवार जन भी मौजूद रहे। Bureau report, BCN news.